Hi everyone, nursing lecture channel के इस हिंदी वर्जन में मैं डील करूंगी उन बोन्स के बारे में जो कि हाथों के अंदर पाई जाती है और इनमें आती है वो सारी बोन्स जो बनाती है कलाई की बोन्स और हथेली की और उंगलियों की बोन्स, यानी carpal, metacarpals and the phalanges. तो सबसे पहले देखेंगे कार्पल बोन्स के बारे में, यानी जो कि रिस्ट की यानी कलाई की बोन्स को बनाती हैं। ये कार्पल बोन्स प्रॉक्सिमल एरिया में पाई जाती है जो कि स्मॉल 8 बोन्स से मिलके बनी होती हैं और ये सभी Carpals इंटरकार्पल लिगामेंट के ज़रिए आपस में जुड़े हुए होते हैं और इनके बीच का जो जॉइंट होता है इसे इंटरकार्पल जॉइंट कहते हैं। ये कार्पल बोन्स दो ट्रांसवर्स रो के अंदर अरेंज होती हैं और एक रो के अंदर 4 बोन होती हैं जो कि प्रॉक्सिमल और डिस्टल एंड पे पाई जाती हैं। और आकार के आधार पर इन बोन्स के नाम हैं जो कि लैटरल से मीडियल की ओर होते हैं। प्रॉक्सिमल रो के अंदर सबसे पहले आती है scaphoid और ये नाव के आकार की बोन होती है। इसके बाद होती हैं lunate जो कि मून शेप होती हैं, triquetrum जिसके 3 कॉर्नर्स होते हैं और pisiform जो कि मटर के दाने नुमा स्ट्रक्चर होता है। सो प्रॉक्सिमल रो में जो बोन्स हैं वो हैं scaphoid, lunate, triquetrum, pisiform. और डिस्टल एंड पे जो 4 बोन्स होती हैं ट्रांसवर्स रो के अंदर जो कि लैटरल से मीडियल की ओर होती हैं, इनमें है trapezium जिनमें 4 कॉर्नर्स होते हैं लेकिन इसमें कोई भी 2 पैरेलल साइड नहीं होती हैं। इसके बाद होती है trapezoid, इसमें भी 4 कॉर्नर स्ट्रक्चर है ये, लेकिन इसमें जो 2 साइड होती है ये पैरेलल होती हैं। और उसके बाद आती है कैपिटेट, ये सबसे बड़ी कार्पल बोन होती है। और नेक्स्ट आती है hamate जो कि हुक नुमा स्ट्रक्चर होता है ये इस बोन के एंटीरियरली। तो यहाँ पे देख सकते हैं हुक लाइक स्ट्रक्चर। और यहाँ पे इन कार्पल बोन्स को याद करने के लिए एक आसान ट्रिक है और ये है straight learn the pieces that those carpals have. और इस ट्रिक के अंदर सभी वर्ड के अंदर जो फर्स्ट लेटर है ये बोन्स को शो करता है। तो यहाँ पे अपन देखेंगे straight that is scaphoid, learn lunate, the triquetrum, pieces, pisiform, that trapezium, those trapezoid, carpals, capitate, have, hamate.
So you can easily recall, straight learn the pieces that those carpals have. Anteriorly ये कार्पल बोन्स एक कॉन्केव स्पेस बनाती हैं जो कि अल्नार साइड में pisiform और hamate से बनता है और रेडियल एस्पेक्ट पे ये scaphoid और trapezium बोन से मिलके बनता है। और इस कॉन्केव स्पेस को कवर करता हुआ एक dense fibrous connective tissue band होता है जिसे यहाँ पे कहते हैं फ्लेक्सर रेटिनेकुलम। और ये एक टनल लाइक स्ट्रक्चर बनाता है कार्पल बोन्स के ऊपर, सो इसे carpal tunnel भी कहते हैं। और इस टनल के अंदर से टेंडन्स जो कि digits as well as thumbs को जो सप्लाई करती हैं ये सब भी क्रॉस होती हैं। इसके अलावा मीडियन नर्व जो होती है ये भी पास ऑन होती हैं जो कि फिंगर्स को सप्लाई करती हैं। इसके बाद वो सारी बोन्स आती हैं जो कि हथेली में पाई जाती हैं और ये इंटरमीडिएट रीजन बनाती हैं, बीच का पार्ट बनाती हैं, जिसमें 5 बोन्स आती हैं और इन्हें Metacarpals कहते हैं। इस बोन का जो प्रॉक्सिमल पार्ट होता है ये बेस कहलाता है और ये बेस पार्ट कार्पल बोन्स के साथ में आर्टिकुलेट करता है और यहाँ पे कार्पोमेटाकार्पल जॉइंट क्रिएट करते हैं। मीडियली ये जो पार्ट होता है इसे शाफ्ट और बॉडी कहते हैं और डिस्टली ये कार्पल बोन्स हेड रीजन बनाती हैं जिन्हें knuckles कहते हैं और ये Phalanges के साथ में जॉइंट क्रिएट करती है जिसे कहते हैं metacarpophalangeal joints. ये 5 हेड पार्ट जो कि मेटाकार्पल बोन्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं ये knuckles को फॉर्म करते हैं जिन्हें आप एक्सटर्नली विजिबल कर सकते हैं। जब आप अपनी मुट्ठी बंद करते हैं तो उसमें जो पीछे उभरे हुए नुकीले पार्ट जो आपको फील होता है ये हेड पार्ट होता है Metacarpals के अंदर। इसके बाद लास्ट में आती है Phalanges बोन, यानी वो बोन्स जो कि फिंगर्स और उंगलियों के अंदर पाई जाती है और ये हैंड्स के अंदर डिस्टल रीजन को बनाती हैं और टोटल 14 बोन्स इसके अंदर पाई जाती है, जिसमें जो फिंगर्स की होती है उनमें 3 होती है और thumb के अंदर ओनली 2 बोन्स पाई जाती हैं। एक सिंगल बोन को फैलेंक्स कहते हैं और इसमें भी प्रॉक्सिमल जो पार्ट होता है ये बेस कहलाता है, इंटरमीडिएट पार्ट बॉडी और शाफ्ट और डिस्टल रीजन जो होता है ये हेड पोर्शन कहलाता है। thumb के अंदर 2 ही फैलेंक्स होती हैं, प्रॉक्सिमल और डिस्टल, जबकि चारों उंगलियों के अंदर 3 फैलेंक्स होती हैं, प्रॉक्सिमल, मिडिल और डिस्टल। और इन फिंगर्स को कहते हैं index finger, middle finger, ring finger, little finger और the thumb. Proximal phalanges metacarpal के हेड पार्ट से आर्टिकुलेट करते हैं और यहाँ पे metacarpophalangeal joint क्रिएट करते हैं और सभी फैलेंक्स आपस में interphalangeal joint के ज़रिए आर्टिकुलेशन क्रिएट करती है। तो यहाँ पे हमने देखा वो सारी बोन्स जो कि हैंड्स को फॉर्म करती हैं और इनमें आती है 3 carpal bones, metacarpal bones and the phalanges. और ये सारी बोन्स पैड होती है, यानी राइट और लेफ्ट दोनों हैंड्स में पाई जाती हैं। ये सभी बोन्स अपर लिम्ब के डिस्टल रीजन में पाई जाती हैं और ये भी अपेंडिकुलर स्केलेटल सिस्टम का एक पार्ट बनाती हैं। और इन हैंड्स में पाई जाने वाली फ्लेक्सर और एक्सटेंसर मसल्स हैंड्स के अंदर ग्रिप को फॉर्म करती है, जिसके कारण आप इजीली किसी भी ऑब्जेक्ट को टाइटली होल्ड कर सकते हैं और उनको मैनिपुलेट कर सकते हैं। Thank you for watching this video. Please subscribe our channel and for more lectures you can visit our site.